बिसमिल्ला है रमाने रहीम, Assalamualaikum Friends Friends, पिछले दिनों 4 किलो दूद गरम करते हुए फट गया था तो मैंने सोचा क्यों ना आप से फटे दूद की बनी recipes share की जाएं तो आज मैं आप से बड़ी लाजवाब processed cheese की recipe share कर रही हूँ जो के बनाना बहुत असान है और आप खुद भी तूद फाड की recipe बना सकते हैं Friends जैसे नाम से ही जाहिर है process cheese यानि के इसके चन प्रॉसेस हैं अगर आप ये लाजवाब cheese बिल्कुल perfect बनाना चाते हैं तो कोशिश कीजिएगा कि recipe आखर तक देखें और इसके तमाम process को ठीक तरीके से follow करें तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं Friends जैसा कि मैंने आपको बताया कि पिछले दिनों 4 kg दूद फट गया था हुआ यूँ कि मैंने पहले 2 kg दूद का packet गरम किया वो फट गया था फिर मैंने दूसरा packet निकाल के गरम किया तो मुझे गलती यह हुई कि मुझे मीठा सोड़ा डाल के गरम करना चाहिए था और मैंने direct गरम कर लिया इसलिए यह दूद भी फट गया Friends आपको उपर कोने में जो 2 kg दूद फटे हुए की footage नज़र आ रही है इसकी तो मैंने कलकन बना ली थी जिसकी recipe आप उपर आई बटन क्रिक करके देख सकते हैं और इस फटे हुए दूद की हम processed cheese बनाएंगे Friends दूद पहले से फटा हुआ है इसलिए हमें दूद फाड़ने की ज़रुवत नहीं है वैसे अगर आप ये recipe बनाना चाहें तो lemon juice या फिर सिर्के की मदद से दूद फाड़ के भी process cheese बना सकते हैं बिल्कुल same process से जो हम process cheese बनाने के लिए आगे process करेंगे अब इस भटे हुए दूद में से इस टेनर की मदद से पानी यानी वे और पनीर यानी चीज को अलाइदा कर लेंगे और पनीर में से पहले इस तरह spatula की मदद से पानी को अच्छी तरह निचोड लेंगे और फिर इस तरह दोनों हातों की मुदब से निचोड़ेंगे ताके इसमें से बहुत अच्छे से पानी सेपरेट हो जाए फ्रेंड्स जब भी हम खुला दूद गरम करते हैं तो सामने खड़े रहते हैं और दूद में उबाल आने का इंतिजार करते हैं और जो दूद खराब होता है उसमें उबाल आने से पहले ही दूद फट जाता है तो खराब दूद जैसे ही फट जाए आपने वैसे ही चूला बन कर देना है उसे पूरी तरह नहीं उबालना और फिर कवर करके रख देना है इस तरह से जो चीज बन कर तयार होती है वो बहुत soft बन कर तयार होती है और जब soft cheese यानि पनीर से कोई भी cheese बनाई जाए चाए वो मिठाई बनाई जाए या cottage cheese बनाई जाए या फिर इस तरह process cheese बनाई जाए बहुत अच्छी बन कर तयार होती है अब इसे एक bowl में रखकर side पर रख देते हैं और चलते हैं अगले process की तरह trends of process cheese बनाने के लिए एक solution तयार करना है जो के process cheese की base है एक टेबिल स्पून bowl में पानी शामिल किया है एक टी स्पून citric acid यानि के टाट्री शामिल करेंगे अब टाट्री को बहुत अच्छे तरीके से पानी में mix कर लेना है कि ये बिल्कुल पानी में dissolve होके गाइब हो जाए friends पनी में से ये पानी separate हुआ है उसे जाया मत कीजेगा उसे आप आटा गुनने में या फिर कड़ी बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं friends मैंने भी पनी में से separate हुए पानी को छोटे-चोटे air tight boxes में डालकर freeze कर लिया है जो मैं हजबे जरूरत इस्तेमाल करूंगी friends citric acid पानी में बहुत अच्छे तरीके से हल हो गया है अब इसमें ये 1 टी स्पून baking soda यानि के मीठा soda शामिल करेंगे ख्याल रहा है कि baking potter शामिल नहीं करना, baking soda शामिल करना है, अब इसे भी बहुत अच्छे तरीके से हल कर लेना है आप देख सकते हैं तमाम अज़ा आपस में बहुत अच्छे तरीके से mix होकर एक clear solution सा हमें मिल गया है मैं आपको check भी करवा देती हूँ कि कितना clear बनकर तयार हुआ है आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी transparency है बस हमें इसी तरह का process solution दरकार है अब इसे side पर रख देते हैं और process चीज को set करने के लिए एक air tight container को butter से grease करके side पर रख देंगे अब चलते हैं अगले process की तरह अब ये separate किये हुए पनीर को grinder jar में शामिल करेंगे अगर आप unsalted butter शामिल करेंगे अगर आप unsalted butter शामिल कर रहे हैं तो हजबे जरूरत या 140 जपून regular नमक शामिल कर लिजएगा 80 ml यानि के 1 3rd cup milk शामिल करेंगे अब इन तमाम अज़ब को blender में इतना blend करना है कि इसका texture बिल्कुल क्रीमी सा हो जाए क्रेंट्स यह mixture blend होते वे काफे गाड़ा हो जाएगा तो वन गो में इसे blend करने की कोशिश मत कीजएगा मचीन को on off करके इसे blend कीजएगा और बीच बीच में इस तरह चमचे या स्पैचूला की मदश से बैटर को उपर नीचे कर लिजएगा ताके बहुत अच्छे तरीके से blend हो जाए चीज का mixture blend होकर तया है चीज का mixture blend होने के बाद इसी तरह से क्रीमी होना चाहिए यह mixture blend करने में आपको चार से पांच मिनट भी लग सकते हैं अब इस mixture को थोड़े बड़े size के bowl में ट्रांसफर कर लेते हैं friends आप देख सकते हैं कि कितना smooth texture है इस batter का तमाम batter को bowl में ट्रांसफर कर लिया है अब हम चलते हैं अगले process के तरफ मैंने हजबे जरूरत पानी boil होने के लिए pan में रख दिया था पानी हमने pan में इतना रखना है कि bowl की base पानी में dip हो जाए जब पानी में उबाल आना शुरू हो जाए तो mixture का bowl पैन में रख देंगे अब मुस्तकिल चमचय चलाते हुए इस mixture को इतना पकाना है कि यह mixture बिलकुल melt हो जाए और यह mixture melt होने में तकरीबन 12-15 मिनट लग सकते हैं परेशान मत होईएगा कि इतनी देर लग रही है मैं यह mixture melt करने के लिए शीशे का bowl इस्तमाल कर रही हूं तो जरूरी नहीं है कि आप शीशे का bowl इस्तमाल करें आप पिस्टील का bowl भी इस्तमाल कर सकते हैं प्रेंड्स आप देख सकते हैं तकरीबं 15 मिनट में प्रोस्टीश का mixture बहुत अच्छे तरीके से melt हो गया है देखें माशला से कितनी अच्छी और जबदस प्रोस्टीश बनकर तयार हो गई है बस जब melt हो जाए तो हमें इसी तरह का texture दरकार है अब इस प्रोस्टीश के प्रोस्टीश बहुत मज़े की बनकर तयार होती है मुझे तो यह प्रोस्टीश बहुत जादा पसंद है तो कोशिश कीजेगा आप भी इस रेसिपी से जरूर प्रोस्टीश बनाए और आप सबसे एक रिक्वेस्ट है अगर आपको मेरा काम थोड़ा सा भी पसंद आता है तो मेरी रेसिपी को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्वाब में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बैल बटन को क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा प्रोस्ट चीज को कंटेनर में टांसफर कर लेने के बाद क्लिंग रैप कर देंगे और इसको एर टाइट करके रूम टंपरेचर पर ठंडा होने देंगे और फिर इसे फ्रिज में रख देंगे इसे कवर करके ही ठंडा होने दीजेगा अगर आपने खुली ठंडी होने दी तो क्या होगा उपर एक मूटी सी लेयर जम जाएगी रूम टंपरेचर पर ठंडा हो जाने के बाद अब इसे फ्रिज में तकरीबन 3-4 घंटे के लिए रखेंगे ताके बहुत अच्छे तरीके से सैट हो जाए प्रोसेश चीज फ्रिज में 3-4 घंटे रखकर बहुत अच्छे से सैट हो गई है अब इसे एक प्रेट में निकाल लेते हैं मैं आपको प्रोसेश चीज स्लाइसेज में काटके ब्रेट पर अरेंज करके आपको सैंविच बना कर भी दिखा देती हूँ कितनी जबदस्त ये चीज बन कर तयार हुई है प्रेंड्स यूज करने के बाद आपने ये चीज फ्रिज में ही रखनी है सैंविच को बटर लगा कर दोनों तरफ से अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक सेक लेंगे सैंविच बहुत अच्छे देसी गया है इसे निकाल लेते हैं और मैं इसे काट के भी दिखा देती हूँ फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि प्रॉस्स चीज कितनी क्रीमी और कितनी जबदस बन कर तयार हुई है आप इस प्रॉस्स चीज को अराम से दो तीन हफते के लिए फ्रिज में रकर इस्तमाल कर सकते के अगर आप आपको मेरी रेसेपी पसंद six तो्— अपने दोश्हाइण आप में शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बेल बन justo करना बिल्कुल भीere क प incorporate at Allah Hafiz.